इस Video को स्पॉन्सर किया है नीरज पब्लिकेशन ने। नीरज पब्लिकेशन IGNOU के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर IGNOU के असाइनमेंट, रेफरेंस बुक्स और भी कई सारे आइटम जैसे सैंपल पेपर, गैस पेपर सभी कुछ आपको मिल जाता है, वो भी एक भारी डिस्काउंट के साथ। अभी नीरज पब्लिकेशन की ओर से एक काफ़ी अच्छा ऑफर है जिसमें 50% ऑफ आपको सभी चीज़ें मिलने वाली हैं। और अगर आप हमारा कूपन कोड MST2023 apply करते हैं तो आपको ह्यूज डिस्काउंट भी मिलने वाला है। 50% प्लस हमारी ओर से भी डिस्काउंट आपको मिलेगा। तो ज़रूर से चेकआउट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, तो वहाँ से आप सभी चीज़ें बाई कर सकते हैं। स्टूडेंट एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल mindSoft techno में। फाइनली स्टूडेंट IGNOU की ओर से आपके June 2023 term Exam के Result की बड़ी अपडेट आ चुकी है। फाइनली IGNOU की ओर से अब आपके जो नॉर्मल Result है, पहले जो Result की अपडेट थी वो अर्ली डिक्लेरेशन ऑफ Result की थी, जिसके लिए आपको अलग से अप्लाई करना होता है। कैसे अप्लाई करना होता है, क्या फॉर्मेट होता है, उसके बारे में ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। फिलहाल आज की स्पीड में आपको बताऊंगा June 2023 term Exam के Result की इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। साथ ही हम बात करेंगे उस टॉपिक पर भी जो कि आपका मेनली आ रहा है कि sir enrolment number not found या result yet to be declare show कर रहा है, तो हमें क्या करना होगा। That means हमारा Result अपडेट ही नहीं हुआ, क्या हम फेल हो गए हैं या फिर हमारा Result कब आएगा और हमारा Result अपडेट होने के लिए हमें क्या करना होगा। वेल आज की स्पीड में इसी पर बात करेंगे, कंप्लीट डिटेल में बताएंगे आपको, ताकि आपको सभी इन्फॉर्मेशन क्लियर आउट हो जाए और आपको जो आपका Result है वो भी जल्द से जल्द अपडेट हो जाए। आपको करना क्या है, इस Video को एंड तक जरूर से देखना है। साथ ही चैनल पर पहली बार आए हो, मेक श्योर आप चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा लें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। आइए स्टूडेंट बात करते हैं आपके June 2023 term Exam की अपडेट के बारे में। अपडेट की बात करें तो 11 जुलाई 2023 को IGNOU ने आपके जो नॉर्मल Result है उसकी पहली अपडेट जारी कर दी। उसके बाद में 13 जुलाई 2023 को सेकंड अपडेट जारी की गई। और ये मैं बात कर रहा हूँ without early declaration of Result की, मतलब जो नॉर्मल कैटेगरी के Result हैं सभी स्टूडेंट के उनकी। अब देखिए IGNOU के जो Result की अपडेट आती हैं उनमें ऐसा नहीं है कि आपके सभी कोर्सेज की एक साथ में अपडेट आएगी, एक एक कोर्स की आती है। कई बार बहुत सारे स्टूडेंट की जो अपडेट है वो डिले होती है। और रीज़न भी आपको बता देता हूँ। रीज़न ये है कि जो आपके चेक होते हैं ना, उनमें इशू ये है कि आपके जो एग्ज़ाम सेंटर हैं, मान लीजिए आपके एग्ज़ाम सेंटर ने टाइम पर वो आंसर शीट भेजी ही नहीं है। पिछली बार यही सिनेरियो देखने को मिला जब पटना आरसीस के कुछ जो आपके एग्ज़ाम सेंटर्स थे जो उस रीजनल सेंटर के अंडर में आते थे, और भी कई सारे रीजनल सेंटर के अंडर में ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसमें जो एग्ज़ाम सेंटर हैं उन्होंने ही डिले कर दी आपके आंसर शीट आगे फॉरवर्ड करने के लिए, जिस वजह से आपकी चेक नहीं हो पाई और आपके मार्क्स अपडेट होने में बहुत टाइम लगा। देखिए ये जो पूरा प्रोसीजर होता है वैसे तो विद इन वन मंथ होना चाहिए, लेकिन आपको बता दें कि IGNOU में ऐसा नहीं होता है। रूल्स काफ़ी बार बहुत ज़्यादा डिले हो जाते हैं, चाहे वो असाइनमेंट के केस की बात हो या एग्ज़ाम की।
अब आपको करना क्या है वो समझ लो, because IGNOU में आपको डिले देखने को मिलेगा, चाहे वो आपके रिजल्ट है असाइनमेंट के या फिर टर्म एग्जाम के या प्रैक्टिकल के मार्क्स हो, डिले आपको देखने को मिलता है। उसका सॉल्यूशन क्या है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, because आप लोग यहाँ पे चेक करते रहो उससे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा कि आप डेली डेली चेक करें अपडेट आई तो ठीक है। आप लोगों को करना क्या है वो इंपॉर्टेंट है। देखिए आपकी जो आंसर शीट चेक होती है उनके बारे में आपको बता देता हूँ। आपकी जो आंसर शीट है वो रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर होते हैं उन पर चेक होती हैं। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आपका रीजनल सेंटर अलग है और रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर अलग होते हैं। अब बता दें कि आपके टोटल जो IGNOU में रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर हैं वो सेवन हैं, जिनकी लिस्ट आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। अब ये रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर के अंडर में कई सारे आरसीज आते हैं। जैसे हम बात करें इस वाले रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर की जो कि आपका मध्य प्रदेश भोपाल में है, इसका एड्रेस आप देख पा रहे हैं और कॉन्टैक्ट डिटेल जो कि जनरली नहीं लगते हैं नंबर, ईमेल आईडी आपकी वर्किंग में रहती है mostly time, but contact number बहुत रेयर चांसेस होते हैं कि लग जाए। अब देखिए ये जो रीजनल सेंटर आप देख पा रहे हैं जैसे भोपाल, जबलपुर, रायपुर, अहमदाबाद, राजकोट, नागपुर, पुणे, ये इन सभी का एक कॉमन रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है जो कि आपका मध्य प्रदेश भोपाल में स्थित है। इसके अलावा बात करें सेकंड रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर की जो कि कोलकाता, कोरापुट और फिर रघुनाथगंज, रांची, भुवनेश्वर, विशाखापट्टनम एंड देवघर, इन सभी का जो कॉमन रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है वो आपका भुवनेश्वर में स्थित है। इसके अलावा Delhi R C one, R C two, R C three, Jaipur, Jodhpur, Noida, इन सभी का जो कॉमन सेंटर है वो IGNOU मैदानगढ़ी जो कि हेड ऑफिस है IGNOU का, वहाँ पर स्थित है ब्लॉक फाइव के अंदर। वहीं बात करें अनदर रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर जो कि फोर्थ नंबर पे है आपका, जिसके लिए आपके विजयवाड़ा है, कोची, बेंगलुरु, बीजापुर, चेन्नई, हैदराबाद, मदुरई, मुंबई, पणजी, पोर्ट ब्लेयर, तिरुवनंतपुरम और वडोदरा, ये सभी रीजनल सेंटर का एक कॉमन रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर आपका जो कि स्थित कहाँ पर है, कोची में, केरला के अंदर, ठीक है। बाकी प्रॉपर एड्रेस आपका दिया हुआ है। इसके अलावा फिफ्थ नंबर पे आपका जो कि, अ, तेलगांव, अ, लखनऊ में स्थित है, ठीक है, अ, जिसमें आपके अलीगढ़, चंडीगढ़, देहरादून, जम्मू, करनाल और इसके अलावा खाना, शिमला, श्रीनगर, वाराणसी एंड लखनऊ, ये सभी आ जाते हैं। इसके बाद में छठे नंबर पे आपका जो कि, अ, रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है वो मेघालय में स्थित है, शिलोंग में, जिसमें अगरतला, इस्बल, गंगटोक, गुवाहाटी, इम्फाल, ईटानगर, जोरहाट, कोहिमा, शिलोंग, सिलीगुड़ी, ये सभी रीजनल सेंटर आ जाते हैं। सेवन्थ है हमारा पटना में, जो कि आप देख पा रहे हैं मीठापुर, अ, स्थित है पटना में, वहीं पर ये आपका रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है जो कि पटना, सहा और सहरसा, दरभंगा और भागलपुर आरसी को कंपाइल करता है, जो कि इनका एक कॉमन रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है, जो कि आपका मीठापुर पटना में स्थित है। अब आप देखिए, आप जिस भी रीजनल सेंटर के अंडर में एग्ज़ाम दिए हो, उसका जो कॉमन रीजनल इवैल्यूएशन सेंटर है ना, उसको आपको ईमेल करना है। ईमेल आईडी आपकी इस नोटिफिकेशन में, इस पीडीएफ में गिवन है। ये पीडीएफ आपको सिंपली हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, मैं शेयर कर दूंगा इसे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। आपको फॉर्मेट रखना है कि आप वहाँ पे मेंशन करेंगे इन इन कोर्सेज़ के आपने एग्ज़ाम दिए हैं, और आप मेंशन करेंगे डेट्स भी और वहाँ पे बताएं कि हमें आगे अप्लाई करना है, कोई भी एक रीज़न दे सकते हैं जो कि वैलिड पॉइंट में काउंट हो जाए, ठीक है। उसकी भी यहाँ पर आपके जल्द से जल्द अपडेट हो जाते हैं। और कई केसेस में आपकी वन वीक में भी बहुत से स्टूडेंट हैं जिन्होंने ईमेल किए हैं इन पर, उनके रिजल्ट अपडेट हुए हैं। बिकॉज आपको जब प्रयास करते हैं ना, आप उन पे प्रेशर बनाते हैं, तब काम अच्छे से हो जाते हैं। और कोई भी गवर्नमेंट संस्थान हो, चाहे IGNOU की बात करें या अदर गवर्नमेंट संस्थान की, जब आप वहाँ पे प्रेशर अप्लाई करते हैं ना, तो आपके काम जल्दी होते हैं, ये फैक्ट है, ठीक है। तो आपको करना है क्या, ईमेल करना है। ईमेल का फॉर्मेट लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो आप वहां से सिंपली ईमेल कर सकते हैं। बाकी नेक्स्ट जो अपडेट है वो भी आपको मंडे को देखने को मिल जाएगी, जो कि आपका आज फोर्टीन है, सॉरी फिफ्टीन है। इसके बाद में संडे सिक्सटीन सेवनटीन को आपकी नेक्स्ट अपडेट आपको देखने को मिल जाएगी, और जिसमें आपके रिजल्ट काफ़ी स्टूडेंट का फिर से अपडेट होगा। बट यहाँ पे फिर से बता दूं कि ये एक बार में नहीं आते हैं, और जो स्टूडेंट ये कयास लगा रहे हैं कि हमारा रिजल्ट अपडेट नहीं हुआ तो दैट मीन्स हम फेल हो गए, ऐसा नहीं है। आप अगर फेल भी होते हैं तो वहाँ पर रिजल्ट आएगा, आपके कितने नंबर हैं, जीरो भी नंबर हैं तो जीरो भी वहाँ पे मेंशन होंगे, ठीक है। तब आप अपना निर्णय ले सकते हैं। तो ये थी आपके रिजल्ट के संदर्भ में सभी बातें। होप कि आपको समझ आया होगा कि आपको आगे क्या करना है। बाकी ये Video आप अगर आपको पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना। कोई भी क्वेरी है कमेंट बॉक्स, इंस्टाग्राम पे डीएम करके या फिर कॉल फॉर ऐप के लिए कॉल के अपने सवालों को कभी भी पूछ सकते हैं। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही। Video अगर पसंद आई लाइक कर देना और ऐसी और भी अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय दोस्तों।